हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री पुरुषोत्तम मास महात्म्य उनतीसवां अध्याय। पुण्यशील सुशील बोले, हे विभो, गोलोक को चलिए। आपने विशेष स्थान श्री पुरुषोत्तम की शरण प्राप्त की है, अब देर ना करें। करदय बोला, मुझे अभी अपने अनेक कर्मों को भोगना शेष है। किस कर्म से छुटकारा पाकर गोलोक प्राप्त हो रहा है? हे हरि के प्यारो, यह दिव्य शरीर मुझे किस पुण्य के कारण मिला है, वह सब मुझसे कहिए। श्री नारायण जी बोले, इस प्रकार पूछने पर हरि के दूत बोले, हे प्रभु, क्या तुम्हें नहीं मालूम पुरुषोत्तम मास में धर्म साधन पुरुषोत्तम है। भगवान विष्णु को प्रिय होने के कारण ही इसे पुरुषोत्तम नाम मिला है। उसी मास का तुम तप कर चुके हो जो देवताओं को भी दुर्लभ है। मुख में रोग होने के कारण फल आदि न खाकर तुम फेंक दिया करते थे, खुद निराहार रहते थे और उन गिरे हुए फलों को अन्य प्राणी खाकर तृप्त होते थे। दुख के कारण तुम जल भी नहीं पी पाते थे। यह सब पुरुषोत्तम मास में अनजाने में ही तप और व्रत हो गया। इस वन में विचरते हुए तुमने धूप, जाड़ा, बरसात सब दुख सहे। अंत में परम पवित्र तीर्थ में गिरकर पांच दिनों तक डुबकी लगाते रहे। इस प्रकार रोग के कारण अनजाने में ही पुरुषोत्तम मास का यह स्नान भी हो गया। यह सब तुम्हारे तप का ही फल है। पुरुषोत्तम मास का जो स्नान आदि श्रद्धा पूर्वक करते हैं, उनके फल की कौन प्रशंसा कर सकते हैं। तुमने अपने स्वार्थ की सिद्धि जिस प्रकार की है, वैसे कौन कर सकता है। पुरुषोत्तम भगवान के प्रसन्न करने के कारण इसके समान और कोई साधन नहीं है। श्री नारायण जी बोले, उन दूतों से अपने पुण्यों की प्रशंसा सुनकर वह प्रसन्न हुआ तथा उसने उस स्थान के देवता तथा कालंजर पर्वत एवं पेड़ों को प्रणाम किया। विमान की परिक्रमा करके वह विमान पर बैठ गया। देवता फूलों की वर्षा, किन्नर, गंधर्व स्तुति वाद्य आदि बजा रहे थे। वह विमान में बैठकर गोलोक में चला गया, जिसमें जाकर फिर लौटना नहीं है। दो भुजाओं वाले श्री कृष्ण के दर्शन कर आनंद से गो सेवित उस लोक में रहने लगा। श्री नारायण जी बोले, देवता इस मास के चमत्कार को देखकर प्रशंसा करते करते अपने अपने लोक को चले गए। नारद जी बोले, हे ऋषियों में श्रेष्ठ, आपने दिन के प्रथम भाग के कर्म कहे, अब दूसरे भाग के कर्म कहें। नारद जी बोले, प्रातः कर्म करने के बाद मध्याह्न संध्या करें, तिल से तर्पण करें, पंचयज्ञ करें, भूत बलि, कोए, कुत्ते आदि को दें। द्वार पर आकर गोदोहन काल तक अतिथि को देखें, मिलने पर अन्न जल से उसका सत्कार करें।
ब्रह्मचारी, संन्यासी तथा भिखारी को यथाशक्ति अन्नदान करें। उसके बाद पूर्वाभिमुख होकर शुद्ध वस्त्र धारण करके शुद्ध स्थान में स्वस्थ होकर प्रसन्नचित्त हो भगवत प्रसाद भोजन करें। भोजन एक पात्र में दो जने ना करें। जो केवल अपने लिए ही रखे कांसे के पात्र में रखकर खाता है, उसकी आयु, बुद्धि, यश और बल बढ़ते हैं। भोजन से पहले पांच ग्रास गौ, कुत्ता, कौवा, अभाग्यत, पिपलिका आदि को दें। पहले मीठा, नमकीन एवं खट्टा, बीच में कड़वा, गर्म, अंत में भोजन करें। अथवा पतला पदार्थ पहले, कठिन वस्तु बीच में, अंत में पतला पदार्थ खाएं। सन्यासी को आठ ग्रास, वानप्रस्थ को सोलह, गृहस्थ को बत्तीस, ब्रह्मचारी को यथारुचि ग्रास खाने चाहिए। ब्राह्मण शास्त्र विरुद्ध भक्ष्य भोज आदि ना खावे। भोजन करने के बाद जल दान कर पितृगणों को तर्पण करे। कुल्ला करके हाथ शुद्ध करे। पेट पर हाथ फेर कर आहार को पाचन के लिए अगस्त, कुंभकर्ण, शनि, बड़वाग्नि एवं भीमसेन का स्मरण करे। फिर भगवान कृष्ण को प्रसन्नता पूर्वक स्मरण करे। मुख शुद्धि के लिए पान खाए। इस प्रकार इस कार्य के बाद श्रेष्ठ शास्त्रों का अध्ययन करे। आजीविका ना होने पर भी दो घड़ी तो स्वस्थ मन होकर आध्यात्म विद्या का श्रवण ध्यान करे। उसके बाद भगवान का ध्यान कर अपने कारोबार व्यापार में लग जाए। जब सूर्यास्त होने वाला हो तब घर में आकर या तीर्थ में संध्या वंदन करे। संध्या समय टल जाने पर भी अर्धरात्रि तक अवश्य संध्या करे। जो नियम से संध्या करता है वह तेजस्वी होता है। संध्या के बाद तारे निकलने तक गायत्री मंत्र का पाठ करे। सूर्य और दिशाओं के देवताओं को नमस्कार करे। फिर नौकरों या घर के अन्य सदस्यों के साथ थोड़ा भोजन कर शयन करे। अपने घर में पूर्व दिशा, ससुर के घर में दक्षिण दिशा और परदेश में पश्चिम की ओर सिर करके सोए। उत्तर की ओर सिर कभी ना करे। सुखपूर्वक शयन के लिए अगस्त, माधव, महाबली, मुचकुंद, कपिल मुनि तथा आस्तिक मुनि का नाम स्मरण करे। सिराहने जल का कलश रखे। ऋतु काल के समय स्त्री सहवास करे। रात्रि में दो पहर सोवे, बाद में उठकर वेदाध्ययन करे। इस प्रकार दैनिक कर्तव्य करने वाला सुख को प्राप्त होता है। श्री नारायण जी बोले, यह गृहस्थ आश्रम के सुंदर कर्तव्य कर्म वेद के समान है। संसार की भलाई के लिए ही मैंने ये वचन कहे हैं। श्री पुरुषोत्तम मास महात्म्य उनतीसवां अध्याय समाप्त। हरे कृष्णा, राधे राधे।